नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Ayushman Bhava के इस अंक में। मैं हूं Preeti Singh. Ayushman Bhava में आज हम बात करेंगे काला मोतिया यानी ग्लूकोमा की। काला मोतिया यानी ग्लूकोमा और सफेद मोतियाबिंद यानी कैटरैक्ट काफी मिलते-जुलते नाम हैं, लेकिन दोनों में काफी अंतर है। जहां ऑपरेशन से सफेद मोतियाबिंद ठीक हो जाता है, वहीं काला मोतिया आंखों से उजाला छीन सकता है। इसकी गंभीरता का अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि इसका हर सातवां मरीज एक आंख की रोशनी खोने के बाद ही चिकित्सक के पास पहुंचता है। अच्छी भली नेत्र दृष्टि वाले व्यक्ति को एक दिन अचानक एक आंख से कम दिखाई देने या बिल्कुल दिखाई ना देने की शिकायत हो सकती है। जी हाँ, ग्लूकोमा या काला मोतिया किसी भी भले चंगे व्यक्ति की आंखों की रोशनी अचानक छीन सकता है। तो अगर आप भी इससे जुड़ा कोई सवाल करना चाहते हैं तो आज आप हमारे साथ हमारे कार्यक्रम में जुड़िए, क्योंकि आपके सवालों के जवाब देने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में तीन बेहद खास मेहमान मौजूद हैं जो अलग-अलग पैथी से जुड़े हुए हैं। हमारे साथ है एलोपैथी विशेषज्ञ डॉक्टर विनय गुप्ता। डॉक्टर विनय गुप्ता, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम में। हमारे साथ है आयुर्वेदिक विशेषज्ञ डॉक्टर मंजुला राजगोपाला। डॉक्टर मंजूषा, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। साथ ही हमारे साथ हैं होम्योपैथी विशेषज्ञ डॉक्टर रजनीश चौहान। डॉक्टर रजनीश, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। तो आप हमें कॉल कीजिए, हमारे नंबर लगातार टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं। साथ ही आप जीमेल के जरिए भी सवाल पूछ सकते हैं। इसके अलावा यूट्यूब लाइव के कमेंट सेक्शन में भी आप सवाल लिख सकते हैं। समस्या ये है कि ग्लूकोमा के लक्षण आमतौर पर पहले प्रकट नहीं होते और जब इसका पता चलता है तब तक रोगी की आंखों की रोशनी जा चुकी होती है। इंसान को खूबसूरत आंखें कुदरत का अनमोल तोहफा है, लेकिन आंखों को लेकर थोड़ी सी भी लापरवाही किसी के लिए भी मुसीबत बन सकती है। ग्लूकोमा, जिसे आम भाषा में काला मोतिया भी कहा जाता है, हमारी आंख एक गुब्बारे की तरह होती है जिसके भीतर एक तरल पदार्थ भरा होता है। आंखों का ये तरल पदार्थ लगातार आंखों के अंदर बनता रहता है और बाहर निकलता रहता है। आंखों के इस तरल पदार्थ के पैदा होने और बाहर निकलने की इस प्रक्रिया में जब कभी दिक्कत आती है तो आंखों में दबाव बढ़ जाता है। आंखों में कुछ Optic Nerve भी होती हैं जिनकी मदद से किसी वस्तु के बारे में संकेत दिमाग को मिलता है। आंखों पर बढ़ा दबाव इन Optic Nerve को डैमेज करने लगता है और आंखों की रोशनी धीरे-धीरे कमजोर होने लगती है। अगर इसके शुरुआती लक्षणों का पता ना चले तो व्यक्ति अंधा भी हो सकता है। ग्लूकोमा दो प्रकार के होते हैं। Open-Angle ग्लूकोमा, जब कभी आंखों के बढ़े प्रेशर के चलते आंख की Optic Nerve खराब हो जाती है और उसके चलते नजर खराब हो जाती है तो उसे Open-Angle ग्लूकोमा कहा जाता है। इसमें धीरे-धीरे नजर कमजोर होती जाती है।
Closed-Angle ग्लूकोमा, इस प्रकार के ग्लूकोमा में आंखों को पोषण देने वाले तरल पदार्थ का प्रवाह एकदम से रुक जाता है। तेज सिर दर्द, आंखें लाल होना, उल्टी और चक्कर आना, धुंधलापन आने की शिकायत होने लगती है। इस समय लापरवाही बढ़ती जाए तो एंगल्स पूरी तरह से बंद हो जाते हैं। ग्लूकोमा के लक्षणों की बात करें तो Open-Angle ग्लूकोमा का कोई लक्षण नहीं होता, जबकि दूसरे ग्लूकोमा में चश्मे के नंबर में बार-बार बदलाव आना, पूरे दिन के काम के बाद शाम को आंख में या सिर में दर्द होना, बल्ब के चारों तरफ इंद्रधनुषी रंग दिखाई देना, अंधेरे कमरे में आने पर चीजों पर फोकस करने में परेशानी होना, साइड Vision को नुकसान होना और बाकी Vision नॉर्मल रहना इसके अहम लक्षण हैं। वहीं परिवार में अगर किसी को ग्लूकोमा रहा हो तो काला मोतिया होने की संभावना बढ़ जाती है। ग्लूकोमा एक अनुवांशिक बीमारी है। 40 साल की उम्र के बाद इसकी आशंका ज्यादा होती है और इसीलिए 40 साल की उम्र के बाद आंखों का रेगुलर चेकअप जरूरी हो जाता है। नजर की कमजोरी की वजह से भी ग्लूकोमा हो सकता है। ग्लूकोमा की वजह से नजर में कमजोरी आना सामान्य बात है। एस्थमा या आर्थराइटिस जैसे रोगों के लिए काफी लंबे समय तक स्टेरॉइड लेने पर ग्लूकोमा होने की आशंका बहुत बढ़ जाती है। कभी आंख में कोई जख्म हुआ हो या किसी तरह की सर्जरी हुई हो तो भी ग्लूकोमा की आशंका ज्यादा होती है। Myopia, डायबिटीज या ब्लड प्रेशर वाले रोगियों को ग्लूकोमा से नुकसान ज्यादा होता है। ग्लूकोमा बच्चों को भी हो सकता है। एक बार ग्लूकोमा का पता चल जाने पर अगर सही समय पर इलाज किया जाए तो इसके बुरे परिणामों से बचा जा सकता है। साथ ही इसके लिए खाने पीने की आदतों में भी बदलाव बहुत जरूरी है। Ayushman Bhava, Rajya Sabha टीवी। तो इससे जुड़ा कोई भी सवाल आपके जहन में हो, कोई भी जानकारी से जुड़ी आप चाहते हो तो आप हमें कॉल कीजिए। हमारे मेहमान आपके सवालों के जवाब देने के लिए मौजूद हैं। डॉक्टर विनय, अगर आप बताएं कि भारत में ग्लूकोमा हम देख रहे हैं तेज़ी से बढ़ रहा है और क्या इसके पीछे कारण है, और जो आंकड़े हैं ताज़ा वो है 3 से 5 फीसदी लोगों में ही ग्लूकोमा के लक्षण पाए जाते हैं, तो इसके पीछे वजह क्या है?
एक तो काला मोतिया हमारे देश में बाकी देशों के अलावा हमारे देश में तो थोड़ी कम उम्र में होता है, तो इसीलिए हमारे देश में जो नंबर्स हैं वो बहुत ज़्यादा हैं।
अच्छा।
अगर पॉपुलेशन वाइज देखे जाएं तो वो थ्री टू फाइव परसेंट अगर हम नंबर्स में ट्रांसलेट करें तो बहुत ज़्यादा नंबर्स हो जाते हैं। एक तो ये कारण है, दूसरी ये भी कारण है कि ऐसे जैसे मैंने कहा बच्चों में और यंग यंग लोगों में ज़्यादा काला मोतिया होता है, तो इसलिए भी जो टोटल नंबर्स होते हैं वो धीरे धीरे इंक्रीज़ ही कर कर रहे हैं। सो प्रॉबली जो हमारे देश में एक तो काला मोतिया के नंबर्स बहुत ज़्यादा हैं, दूसरा ये भी है कि हम लोग उनको जल्दी पकड़ नहीं पा रहे हैं, और क्योंकि हम इनको पकड़ नहीं पाते हैं बाय the time वो जो हमारे पास पहुंचते हैं बहुत लेट हो जा, हो जाता है और कई लोग, कई यंग लोग अपनी पूरी नज़र खो चुकते हैं।
हम्म, हम्म।
तो इसलिए आइडिया ये है कि हम जितनी जल्दी इन लोगों को पकड़ सकें, इनका इलाज कर सकें, हम अंधापन काफ़ी तरह से रोक सकते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
और अगर ये जल्दी किया जाए वो उतना ही अच्छा है।
अच्छा, ठीक है। पहले कॉलर जुड़ गए हैं, अमर ने हमें रामपुर उत्तर प्रदेश से कॉल किया है। अमर, आपका स्वागत है कार्यक्रम में, पूछिए आपका सवाल क्या है। अमर, आप सवाल पूछ सकते हैं। एक और कॉलर हैं, दिशा ने दिल्ली से कॉल किया है हमें। दिशा, आपका स्वागत है हमारे कार्यक्रम में, बताइए क्या सवाल है आपका।
मेरे फादर को काला मोतिया है आँखों में और सफ़ेद मोतिया भी है और देखने में बहुत परेशानी हो जाती है, धुंधलापन दिख आ जाता है।
जी, अच्छा, ठीक है, तो
उसके बारे में जानना था।
जी ठीक है। डॉक्टर विनय ये बता रही हैं इनके पिताजी को काला मोतिया भी है, सफ़ेद भी है, तो आप इनसे कोई और जानकारी पूछना चाहते हैं?
हाँ, तो अब अब ये तो आपको डॉक्टर से पता करना पड़ेगा कि काला मोतिया ज़्यादा है कि सफ़ेद मोतिया ज़्यादा है। अगर काला मोतिया ज़्यादा है तो काले मोतिया का ऑपरेशन करना पहले ज़्यादा ठीक रहेगा। अगर सफ़ेद मोतिया ज़्यादा है और काला मोतिया कंट्रोल में है तो सफ़ेद मोतिया के ऑपरेशन से नज़र काफ़ी कुछ बढ़ सकती है। तो इसलिए वो तो आपको डॉक्टर देख के ही बताएंगे कि कौन सी बीमारी ज़्यादा है और उसके मुताबिक वो इलाज कर करेंगे। कई बार दोनों का इकट्ठे भी ऑपरेशन किया जा सकता है, जिससे प्रेशर भी कम हो जाता है और नज़र भी बढ़ जाती है। बट मेरे हिसाब में अगर एक ऑपरेशन पहले करें और फिर दूसरा ऑपरेशन बाद में करें वो ज़्यादा ठीक है। इसलिए आप एक अपने किसी आँखों के डॉक्टर को एक बार दिखा दीजिए, जो आपको बता पाएगा कि पहला ऑपरेशन कौन सा करना चाहिए।
हम्म, ठीक है। और डॉक्टर मंजूषा, आयुर्वेद काला मोतिया को लेकर क्या कहता है?
आयुर्वेद में एक रोग है अधिमंथ के नाम से, जिसके की लक्षण जो हैं ग्लूकोमा के साथ मिलते हैं। उसमें चार प्रकार का बताया गया है, जो वात वाला, पित्त के कारण, कफ के कारण और रक्त के कारण। और इसमें कारण जो है नेत्र रोगों के कारण ही है, जिसमें कि हमारा खाना पीना और रहन सहन उसमें मेन है। इसमें ग्लूकोमा के लिए जैसे एक बताया गया है कि अम्ल पदार्थ हैं, तीखे खट्टे पदार्थ हैं, ये खाने वाले लोग जो हैं इनको नेत्र रोग ज़्यादा होने की संभावना रहती है। और आज भी हम देखते हैं कि ग्लूकोमा के कारणों में अल्कोहल एक कारण बताया गया, स्मोकिंग एक कारण जो पित्त को बढ़ाने वाले कारण हैं। इसी तरह से एक कफ को बढ़ाने वाले कारण जो मांस है या हम जो अपने आजकल जो बेकरी आइटम्स ज़्यादा खाए जाते हैं जिससे कि न्यूट्रिशन नहीं मिलता है पर वो शरीर में कफ को बढ़ाते हैं, वो एक इम्पॉर्टेंट कारण है। तो अगर शरीर को न्यूट्रिशन अच्छे से नहीं मिलेगा तो ऐसे रोगों से जो है लोगों को ग्रसित होने की संभावना ज़्यादा बढ़ जाती है।
अच्छा, ठीक है। और डॉक्टर रजनीश, होम्योपैथी की बात करें तो वो काला मोतिया में किस तरह से मदद करता है, क्या कहता है होम्योपैथी इस बारे में?
देखिए, होम्योपैथिक में जिस तरह से डॉक्टर साहब ने बताया कि दो तरह का होता है, open angle and closed angle, तो सबसे ज़रूरी है अवेयरनेस।
हम्म,
होम्योपैथी में इसको हम कैटेगराइज करते हैं एक्यूट और क्रॉनिक डिजीज़ में, और अगर एक क्रॉनिक इलनेस में है तो उसके लिए हमारी अप्रोच जो है हाउ टू मैनेज कि क्रॉनिक बीमारियों को किस तरह से हम इलाज करते हैं, उस एंगल से हमें उसे देखना होता है और उसके हिसाब से ही हम उसको ट्रीट करते हैं।
अच्छा।
अब जैसे उदाहरण के लिए आजकल जो ट्रिगरिंग फैक्टर है कि बच्चे कंप्यूटर्स पे बहुत बैठते हैं और 40 के बाद वल्नरेबिलिटी ज़्यादा हो जाती है, और हेरिडिटी फैक्टर एक दूसरा है जिस पे अहम पहलू है, जिस पे हम ज़्यादा इम्पोर्टेंस देते हैं। तो लाइफस्टाइल एक बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है और उन सब फैक्टर्स को देखते हुए एक केस को प्रॉपरली असेस करके जब हम उसको होम्योपैथिक दवाई देते हैं तो हमने पाया है कि रिजल्ट्स बहुत अच्छे मिलते हैं।
हम्म, ठीक है। एक और कॉलर हैं, जुबैर ने कॉल किया है, मध्य प्रदेश से हमारे साथ जुड़े हैं। जुबैर, आपका स्वागत है हमारे कार्यक्रम में, बताइए क्या सवाल है आपका?
नमस्कार मैडम।
जी नमस्कार, बताइए।
मैडम मेरी आँखों में मतलब है नहीं जलन बहुत होती है और मतलब ऐसे में धूप में आँखें बिल्कुल चौंधिया जाती है और लाल रहती हैं आँखें मेरी।
अच्छा, ये कब से है समस्या आपको?
जी। ये मैडम दो तीन साल से।
ठीक है। डॉक्टर विनय, क्या ये ग्लूकोमा का कोई लक्षण है या कोई और तकलीफ है?
ये इसमें काल, काले मोतिया का तो ग्लूकोमा का तो लक्षण नहीं लगता है, बट ये धूप में जाकर जो आपको जलन वगैरह हो, होती है, ये कोई एलर्जी भी हो सकती है, मगर यही वही है कि आपको डॉक्टर को दिखा के अपनी दिखानी पड़ेगी आँखें, बताना पड़ेगा कि कितने समय से ये एलर्जी हो रही है या कितने समय से आपको ये प्रॉब्लम हो रही है, और फिर उसके मुताबिक वो आपको ट्रीटमेंट दे सकते हैं, बट ये काले मोतिया का लक्षण नहीं है।
नहीं, अच्छा ठीक है। अजय ने कॉल किया है, गुरुग्राम से हमारे साथ जुड़े हैं। अजय, आपका स्वागत है कार्यक्रम में, बताइए क्या सवाल है आपका?
सर मेरी जो राइट I है इसमें पहले कुछ मैंने आरके का ट्रीटमेंट कराया था, पावर एडजस्टमेंट वाला, 96 में करीबन। और उसके बाद क्या हुआ है कि 2013 से मेरे को आईज में दोबारा से प्रॉब्लम आई है, जिससे क्या हुआ ना Blurred vision आ गई एकदम से। तो डॉक्टरों ने डायग्नोज किया कि भाई ये सीएमई है, एडेमा, और उसके लिए उन्होंने कुछ इंजेक्शन्स वगैरह लगाए और उस इंजेक्शन का साइड इफेक्ट होके कैटरेक्ट बन गया। अब वो कैटरेक्ट को सही करवाया तो उसके बाद क्या हो रहा है कि जो Retina है वो बार बार क्या हो रहा है बीच में से स्वेल कर रहा है, और स्वेल करने के कारण मेरी Vision फिर से कमज़ोर हो जाती है। फिर डॉक्टर को मैंने दिखाया, उसने बोला कि ये कुछ इम्यूनिटी प्रॉब्लम है, तो उसने ऑटो इम्यूनिटी के लिए कुछ स्टेरॉइड्स दिए।
तो वो स्टेरॉइड से वो बैठ गया, Vision क्लियर हुई। लेकिन ये अब जो है ना हर तीन महीने छः महीने में रिपीट हो रहा है। तो मेरी यही समस्या है कि बार बार रिपीट हो रहा है, तो स्टेरॉइड ज़्यादा लेने से Body में दूसरे तरह की प्रॉब्लम्स होते हैं। तो इसका कुछ समाधान बताएँ कि क्या हो सकता है।
ठीक है। डॉक्टर विनय?
सो, um, ये जो आपको जैसे उन्होंने ठीक बताया आपको ये कोई ऑटो इम्यून प्रॉब्लम है जिससे बार बार ये स्वेलिंग हो रही है Retina में और स्टीरॉइड से या इम्यूनोथेरेपी से इसका ट्रीटमेंट होता है मगर क्या लॉन्ग टर्म इसका क्योर है ये कहना बहुत मुश्किल है। मगर स्टीरॉइड्स का एक साइड इफ़ेक्ट होता है कि काला मोतिया हो सकता है। तो जब भी आप डॉक्टर के पास जाएं अपना प्रेशर, आंख का प्रेशर ज़रूर चेक करवा लें। दूसरा मेरा सवाल आपसे ये है कि जो आप स्टीरॉइड्स ले रहे हैं वो जो आपको डॉक्टर दे रहे हैं वो कैसे दे रहे हैं? इंजेक्शंस स्टीरॉइड्स के लगा रहे हैं या ड्रॉप्स दे रहे हैं? क्योंकि अगर इंजेक्शंस लगा रहे हैं तो उससे काले मोतिया होने का ज़्यादा चांस है, अगर ड्रॉप्स दे रहे हैं उससे भी ज़्यादा चांस है, मगर इंजेक्शन से ज़्यादा चांस है। तो दोनों तरफ से आपको अपना प्रेशर वगैरह चेक करवाना पड़ेगा। और रही वो Retina की बात और स्वेलिंग जो Retina में हो रही है उसके लिए तो आपको ट्रीटमेंट ही Retina वालों से करवा, Retina के डॉक्टर से करवाना पड़ेगा और इसके लिए काफ़ी लंबा ट्रीटमेंट होता है। अगर कोई ऑल्टरनेटिव होम्योपैथी आयुर्वेद में इसका ट्रीटमेंट है तो मेरा ख्याल दूसरे विशेषज्ञ ज़्यादा अच्छी तरह से बता पाएंगे।
हाँ, ठीक है। डॉक्टर मंजूषा, आप अगर बता सकें किसी को लगातार इस तरह आंखों की प्रॉब्लम है और काला मोतिया होने की भी आशंका है, अगर अनुवांशिक भी कोई कारण है, तो वो लोग किस तरह से अपना एक तरह से कहें कि आहार में और विचार में दोनों में किस तरह का बदलाव लाएं ताकि आंखें स्वस्थ रहें?
आंखों के स्वास्थ्य के लिए हमें आयुर्वेद में जो चक्षुष्य द्रव्य मीन्स जो आंखों की Health के लिए बेनिफिशियल बताए गए हैं, तो उसमें मूंग की दाल सबसे अच्छी है।
अच्छा,
ऐसे ही पपैया है, गाजर है और पालक, बथुआ, शिगरू जो हम शोभांजन जो पंजाबी में हम स्वांजना के फूल वगैरह ये जो सर्दियों में आते हैं तो यूज़ करते हैं।
अच्छा,
शिगरू के पत्ते, फूल किसी भी फॉर्म में हम अपने आहार में यूज़ करें तो आंखों के लिए ये बहुत अच्छे हैं। और जहां वो डॉक्टर साहब ने पिछला क्वेश्चन किया था, ऐसे पेशेंट्स में हम लोग जो हैं पंचकर्मा थेरेपी और क्रियाकल्प जो स्पेशल आई के ट्रीटमेंट प्रोसीजर्स हैं करते हैं, जिससे कि जैसे इस ये जो पेशेंट था उसमें पित्त के लक्षण दिखाई दे रहे हैं, तो उसमें हम पंचकर्मा के द्वारा विरेचन करवा के फिर हम उसको शोथहर चिकित्सा करते हैं, तो ऐसे पेशेंट्स में आराम मिलता है।
अच्छा,
तो मेरा ये मानना है कि ऐसा पेशेंट जिसको कि रिकरेंट हो रहा है और वो स्टेरॉयड अवॉइड करना चाहते हैं तो they can undergo like वो अपना पंचकर्मा करवा के ये ऐसी ट्रीटमेंट ले सकते हैं जिससे कि उनको ये बार बार होना जो है कम हो जाएगा।
हम्म, अच्छा। और डॉक्टर रजनीश, होम्योपैथ इनकी मदद कर सकते हैं क्या? होम्योपैथी?
बिल्कुल किसी हद तक कर सकते हैं। जिस तरह से पेशेंट ने बताया कि उसको रेटिनल स्वेलिंग हो रही है और प्रेशर वेरिएबल है, तो मैं ये सजेस्ट करूँगा कि वो होम्योपैथिक हॉस्पिटल में जाएं और एक बार दिखा के जो हमारी होम्योपैथिक अप्रोच है, ये दोनों चीज़ें इंपॉर्टेंट है कि इवेलुएशन करना कि स्वेलिंग है, किस लेवल की स्वेलिंग है, प्रेशर में कितना प्रेशर वेरिएशन है, डायर्नल वेरिएशन है या नहीं है। उसके बाद जो होम्योपैथिक अप्रोच है जिसको हम कहते हैं एक मायाजमेटिक ट्रीटमेंट में अगर हम उसको एक दवाई सेलेक्ट करें on the basis of holistic principles which is unique of homeopathy, तो उन्हें ज़रूर आराम मिलेगा।
hmm हम्म ठीक है। और डॉक्टर विनय, कहा जाता है कि दृष्टि का यानी Vision का मौन चोर, चुपचाप जो Vision आपका चुरा लेता हो, ये भी ग्लूकोमा के लिए कहा जाता है। तो आखिर आम आदमी कैसे समझे, किन लक्षणों पर वो ध्यान दे जब उसे ये समझ में आए कि अब मुझे डॉक्टर की सलाह लेना चाहिए?
एक तो काले मोतिया के मरीज़ ज़्यादातर वो होते हैं जिनकी फैमिली में होता है, ठीक है। अगर आपकी फैमिली में किसी को है तो अपना चेकअप ज़रूर करवा लेना चाहिए, क्योंकि फिर वो आपके चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं होने के। दूसरा, 40 से ऊपर की उम्र में काले मोतिया होने के भी chances, so after forty years of age सभी को कम से कम अपनी आंख का प्रेशर तो चेक करवा ही लेना चाहिए, और या फिर किसी एक किसी डॉक्टर को जाके अपनी एक रूटीन चेकअप आंख का करवा लेना चाहिए। तीसरा, अगर कभी आपको किसी को लगे आदमी को कि मेरे को भारीपन है, सिर में दर्द है या सिर में भारीपन लग रहा है, आंख में भारीपन लग रहा है, या किसी को लगे कि भाई आ, आ, मेरा दृष्टिकोण जो है वो कम हो रहा है धीरे धीरे, या एक तरफ से मुझे दिखाई नहीं दे रहा है, ऐसे मरीज़ों को ज़रा अपने थोड़ा आंख का ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए और डॉक्टर को जल्दी दिखा दिखा देना चाहिए। अपनी आंख के लिए कभी भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहिए, जितनी जल्दी हो सके ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट को दिखा देना चाहिए, क्योंकि जितनी, जैसे मैंने कहा, जितनी जल्दी पकड़ा जाए, जितनी जल्दी उसका इलाज हो जाए, उसको काफ़ी देर तक रोका जा सकता है, आगे बढ़ने नहीं दिया जा सकता।
नहीं करना। अच्छा, ठीक है, उतनी जल्दी। अच्छा, एक कॉलर है विजय ने पुणे से कॉल किया है। विजय, आपका स्वागत है कार्यक्रम में, पूछिए क्या सवाल है आपका।
हाँ नमस्कार। मेरा सवाल ये है कि एक्चुअली जैसा अभी आपने बताया कि इसको जितना जल्दी डिटेक्ट हो सकता है उतना अच्छा है, तो शायद ये मेरे मम्मी को, मतलब मेरी मम्मी को हुआ है, ये हमने पाँच छः साल पहले हमको समझ में आया, शायद हमसे थोड़ी लेट हो गई इसको डिटेक्ट करने में।
जी हाँ, हम्म।
हमको लग रहा था कि ये उसका नॉर्मल Vision का इशू है Age की वजह से, एंड अभी उसका Vision जो है वो लगभग दस से बारह परसेंट ही है, टनलर Vision है उसका भी, एंड उसको लुमिगन और ग्लूकोमोल नाम की दो दवाई हमको रेगुलरली डालनी पड़ती है आई ड्रॉप्स प्रेशर कंट्रोल में रखने के लिए।
हम्म।
तो अभी इसमें कोई और उपचार नहीं क्या, मतलब यही करना पड़ेगा क्या? मतलब this is only solution right now to keep keep on maintaining the pressure, eye pressure.
ठीक है डॉक्टर विनय।
हाँ, तो अगर ये दवाइयाँ दी हुई हैं और इससे प्रेशर मेंटेन हुआ है तो ये दवाइयाँ पूरी ज़िंदगी डालनी पड़ेंगी। अब जो नज़र चली गई काले मोतिया में वो तो वापस नहीं आ सकती, बट कम से कम जितनी रह गई है उसको बचाने के लिए ये ज़रूरी है कि वो जो दवाइयाँ आपको दी गई हैं वो पूरी ज़िंदगी आप डालें, रेगुलरली डालें। कई मरीज़ों को तो हम ये भी कहते हैं कि आप चाहे खाना खाएं या ना खाएं, मगर दवाई अपनी ज़रूर डालें उस थोड़ी बहुत दृष्टि को बचाने के लिए। एक तो ये चीज़ ज़रूरी है। दूसरी, डॉक्टर को दिखाना कि वो उन उन दवाइयों से प्रेशर कंट्रोल्ड है कि नहीं है, वो बहुत ज़रूरी है। अगर आपने दवाइयाँ डालते रहे और डॉक्टर को नहीं चेकअप करवाए तो उन दवाइयों के डालने के बावजूद भी कई बार प्रेशर बढ़ सकता है। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हर तीन या चार महीने बाद, स्पेशली क्योंकि इनकी दृष्टिकोण बहुत कम रह गया है, इट इज़ इम्पॉर्टेंट कि आप डॉक्टर को दिखा के इनका प्रेशर ज़रूर चेकअप करवाइए हर तीन या चार महीने।
हम्म, ठीक है। और डॉक्टर मंजूषा, क्योंकि ये अनुवांशिक भी एक बहुत बड़ा कारण है, तो आप अगर हमें थोड़ा डिटेल में बताएँ कि आयुर्वेद खासकर जिस परिवार में ये रहा है लगातार, उस उसमें उसके बच्चों को किस तरह से पहले से थोड़ा इम्यूनिटी उनकी आयुर्वेद के ज़रिए बढ़ाई जाए ताकि उनकी आंखें सही रहें।
उसमें इम्यूनिटी रहने के लिए तो ये है कि आजकल जो हमारा खान पान है वो टोटली चेंज हो गया है।
हाँ।
इसके लिए हमें आँखों के Health के लिए खासकर खट्टा पिकल्स वगैरह जो है और एरिएटेड ड्रिंक्स हैं, बेकरी आइटम्स हैं, वो बिल्कुल भी नहीं खाने चाहिए। एंड जूसेस भी जैसे आजकल हम लोग सब वो भी प्रिजर्व्ड वाले होते हैं, तो वो प्रिजर्वेटिव्स, केमिकल्स, ये सब भी इसके कारण हैं, जिससे के कारण मेरा मानना है कि जो Open-Angle ग्लूकोमा का इंसिडेंस है जो बढ़ता जा रहा है।
हाँ, पैक्ड।
तो हमें आहार विहार शुद्ध जहाँ तक हो सके वो खाना है। फिर रात्रि जागरण इसका एक कारण है, अगर नींद प्रॉपर नहीं है तो ये पेशेंट्स में ज़्यादा होने के चांसेस रहते हैं। तो हमें लाइफस्टाइल ठीक रखना है। नींद पूरी नहीं होती है, देन आजकल का जो हमारा कार्य कार्य की भी शैली है उसमें स्ट्रेस का लेवल बहुत बढ़ गया है, तो हमें वो स्ट्रेस लेवल को कंट्रोल करना है, चाहे हम योग से करें, साधना से करें, एक्सरसाइज से करें, तो वो अगर हम स्ट्रेस लेवल कंट्रोल करें, क्योंकि ये देखा गया है कि जैसे फीमेल्स में या जो ऑफिस वर्कर्स हैं जो कि ज़्यादा नज़दीक का काम करते हैं, तो उनमें जब ये स्ट्रेस लेवल बढ़ता है तभी ये जो है ग्लूकोमा का अटैक जो है प्रेसिपिटेट होता है। तो उन लोगों को अपना रहन सहन अगर ठीक रखेंगे तो वो उनका जो ऑनसेट है वो कम किया जा सकता है, मीन्स डिले किया जा सकता है।
हम्म
जैसे सर ने बताया इंडियंस में और टोटल एशियन कंट्रीज़ में जो है ग्लूकोमा ज़्यादा है और जल्दी होता है।
हम्म
तो इस अगर हम अपना लाइफस्टाइल ठीक करेंगे तो डेफिनेटली जो है हम ग्लूकोमा के इंसिडेंस को कम कर सकते हैं। और दूसरा मेरा ये मानना है कि जैसे कैटरेक्ट के लिए जो कम्युनिटी ऑप्थेल्मोलॉजी या जितना सामाजिक कार्य हो रहा है ग्लूकोमा के लिए नहीं हो रहा है, तो उसके लिए हमें अवेयरनेस रखें कि पेशेंट्स अपना जाके रेगुलरली चेकअप कराए, और फोर्टीज़ के बाद तो डेफिनेटली, और फीमेल्स के लिए ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि 40 के बाद जो Open-Angle ग्लूकोमा है फीमेल्स में ज़्यादा इंसिडेंस है, तो अगर वो रेगुलर चेकअप कराएंगे तो पता चलेगा कि ये होने वाला है, क्योंकि जब लक्षण आते हैं ना उससे पहले काफ़ी डैमेज हो चुका होता है।
अच्छा। हम्म अच्छा। हम्म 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 ठीक है। एक और कॉलर है, आदित्य ने हमें कॉल किया है। आदित्य, आपका स्वागत है हमारे कार्यक्रम में, बताइए क्या सवाल है आपका?
मैम मेरे मामा जी स्टेट बैंक में काम करते थे तो उनके जो स्टेट बैंक में कंप्यूटर पे काम करते थे आँख से पानी आने लगा तो डॉक्टर को दिखलाया गया उनको। तो उस समय कुछ खास डिटेक्ट नहीं हो पाया। अभी जब रिटायरमेंट होने के बाद ये प्रॉब्लम रेगुलर रहा तो उन्होंने दिखलाया, अच्छे से चेकअप कराया तो मोतिया भी निकला।
अभी छः महीने से उनका ट्रीटमेंट चल रहा है, लेकिन डॉक्टर ने मतलब कोई खास कहा कि देखिए ठीक नहीं हो पाएगा, ये हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं है। क्या ठीक हो सकता है आयुर्वेदिक है होम्योपैथिक कोई इलाज कराने से?
अच्छा, डॉक्टर ने कहा है कि ये ठीक नहीं हो सकता है।
हंड्रेड परसेंट ठीक नहीं हो सकता है।
अच्छा, ठीक है। डॉक्टर रजनीश, आप अगर इन्हें बताएं, मोतियाबिंद है और कहा गया है कि ठीक नहीं हो सकता है, क्या होम्योपैथी किस तरह से मदद कर सकता है इनकी?
होम्योपैथिक में कैटरेक्ट का बहुत अच्छा इलाज है, बट सबसे पहले ये देखना है कि किस स्टेज पे है, क्योंकि अगर वो एडवांस स्टेज पर चला गया है तो उसमें उसको रिवर्स करना इतना आसान नहीं है।
अच्छा।
बट अर्ली स्टेज अगर कैटरेक्ट है तो डेफिनेटली होम्योपैथिक मेडिसिन से काफ़ी फ़ायदा हो सकता है।
अच्छा, और डॉक्टर मैंने आज कैटरेक्ट को लेकर अगर बात करें तो काफ़ी एडवांस अब ट्रीटमेंट हो गया है, तो ये कहना कि वो ठीक नहीं हो सकता, क्या कुछ केसेस ऐसे भी हो सकते हैं?
अब ये जो मोतियाबिंद की बात कर रहे हैं, ये ये नहीं पता कि इन्हें काला मोतिया है या सफ़ेद मोतिया है, किसकी बात कर रहे हैं।
हाँ। हाँ हाँ।
अगर तो डॉक्टर ने कहा ठीक नहीं हो सकता है तो most probably doctor is referring to काला मोतिया एंड नॉट सफ़ेद मोतिया, क्योंकि सफ़ेद मोतिया तो ट्रीटेबल है और Vision काफ़ी हद तक वापस आ सकती है।
हाँ हाँ। अच्छा। अच्छा, ठीक हो सकता है। हाँ। हम्म।
बट काले, अगर मोस्ट प्रॉब्ली काले मोतिया की बात कर रहे हैं कि जो इनके रिलेटिव को है वो काला मोतिया है, और काले मोतिया आ, अगर वो कह रहे हैं कि ट्रीट नहीं हो सकता तो कुछ वो भी कुछ हद तक ठीक बोल रहा है डॉक्टर कि अब कितना एडवांस्ड है ये कहना मुश्किल है।
हम्म। हम्म।
तो अगर बहुत ज़्यादा एडवांस्ड है तो वो तो दृष्टि वापस नहीं आ सकती है, बट अगर अर्ली है और उसको हम दवाइयों से या लेज़र से या सर्जरी से उसका प्रेशर कंट्रोल करें तो काफ़ी तक काफ़ी हद तक वो रुक सकता है और आगे नहीं बढ़ेगा वो।
अच्छा। हम्म हम्म। हम्म।
तो ये ज़रूरी है पता करना कि कौन सी तरह का मोतिया है वो।
और जो और फिर वही अगर लक्षणों की बात करें और जो आप लोग बार बार जोर दे रहे हैं कि नियमित जांच, ये बता रहे हैं कंप्यूटर के आगे काम करते थे, पानी आता था, लेकिन उसको अवॉइड किया गया और बाद में देखा तो वो अब जो Vision है वही चला गया है। तो ये जो पानी आना है इसको बहुत लोग नॉर्मल समझते हैं कि हमने थोड़ी देर स्क्रीन देख ली, मोबाइल देख लिया, पानी आ रहा है, तो इसको भी अवॉइड करना नुकसानदायक।
हम्म। नहीं, अब ये तो नहीं कह सकते कि बिल्कुल अवॉइड करना है। जैसे मैंने कहा काफ़ी हद तक ये जो ग्लोकोमा है ये जेनेटिक होता है, तो ये कंप्यूटर या ऐसी चीज़ों से तो नहीं होता है, बट बट हाँ अगर किसी को आ, होना है तो वो तो जेनेटिकली होगा ही उसको, वो चाहे वो 10 घंटे कंप्यूटर देखे या 4 घंटे सिर्फ कंप्यूटर देखे, उससे इतना फ़र्क नहीं पड़ेगा।
हाँ। हम्म। अच्छा। हम्म। अच्छा अच्छा।
और ये जो ऐसे कह रहे हैं कि पानी वगैरह आता था, वो तो कोई और कारण भी हो सकता था जिसकी वजह से पानी आ रहा हो।
हम्म।
टू टू से कि भाई ये पानी काले मोतिया का लक्षण है इज़ not correct, क्योंकि ये ये किसी और कारण से भी हो सकता था, but we can not attach it to glaucoma.
अच्छा, सीधा सीधा नहीं कह सकते। ठीक है, ठीक है। एक और कॉलर हैं, अशोक ने कॉल किया है, बेंगलुरु से हमारे साथ जुड़े हैं। अशोक जी, स्वागत है आपका हमारे कार्यक्रम में, बताइए क्या सवाल है?
नमस्ते जी डॉक्टर साहब।
जी
वो मेरा लड़का उन्नीस साल का है तो उसको दो दो साल पहले मैं दिखाया था डॉक्टर यहाँ बेंगलोर में नारायणा नेत्रालय है उसमें दिखाया था।
ठीक है।
तो वहाँ का डॉक्टर ने बोला कि ऐसा बात आप चश्मा यूज़ कराइए और चश्मे से बच्चे का दूरी जो दूरी कमज़ोर है देखने में तो ठीक हो जाएगी।
हम्म हम्म। ठीक है।
तो दो साल मैंने यूज़ कराया तो उसमें उसका दूरी बढ़ा नहीं। तो डॉक्टर बोला अगर नहीं बढ़ेगा तो हो सकता है कि इसको ऑपरेशन करना पड़े।
अच्छा।
तो तो मैं गोरखपुर में भी दिखाया, मैं गोरखपुर के रहने वाला हूँ, यहाँ तक दिखाया। तब मैं आपसे मैं पूछता चाहता हूँ कि उसका ऑपरेशन हम कहाँ कराएँ अच्छा रहेगा, जो कि बेंगलोर में करावें कि गोरखपुर करावें कि चेन्नई में करावें?
अच्छा। अशोक जी, आप थोड़ा कॉल पर बने रहिए। डॉक्टर विनय, ये जो सलाह मांग रहे हैं आप क्या बताएंगे इन्हें?
जी जी।
अम, आ, मुझे डायग्नोसिस समझ नहीं आया।
हाँ, ये कह रहे हैं कि 19 साल का इनका बेटा है।
इस बच्चे
अशोक जी, आप थोड़ा एक बार और बताएं,
की डायग्नोसिस,
हाँ हाँ।
आपके बेटे की उम्र 19 साल है, आप ये कह रहे हैं उनका दूर का Vision में प्रॉब्लम है, ठीक है, और चश्मा लगाया गया लेकिन फिर भी जो दृष्टि थी उसमें कोई सुधार नहीं हुआ।
हाँ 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 यही है। हाँ। हाँ नहीं।
अब डॉक्टर ने बताया कि ऑपरेशन करना पड़ेगा।
हाँ जी जी जी।
तो ये ऑपरेशन उन्होंने क्या कहा, चश्मा उतारने के लिए कर रहे करेंगे या दृष्टि बढ़, बढ़ाने के लिए करेंगे?
वो चश्मा बोल रहे चश्मा तुम नहीं लगाना पड़ेगा उसको, बोल रहे थे डॉक्टर साहब कि जैसे इसमें लेंस उसमें फिट किया जाएगा।
अच्छा अच्छा, तो नंबर, बच्चे का नंबर ज़्यादा है क्या?
हाँ। वो नंबर तो अभी तो मेरे को याद नहीं है, वैसे मेरे को भी याद बुला रहे थे कि नहीं अगर कंट्रोल हो, बोले हो सकता बढ़ सकता है, नहीं बढ़ेगा तब ऐसा करना पड़ेगा आपको।
तो अभी तो आप मेरा ख्याल चश्मा ही लगा के रखिए, बच्चे को कम से कम 25-26 साल का होने दीजिए, ठीक है। अभी कोई ऑपरेशन करवाने की ज़रूरत नहीं है।
जी जी जी।
अभी आप आ, आ, दिखाते रहिए हर 6-7 महीने में, और मोस्ट प्रॉब्ली अगर तो ये चश्मे की वजह से ही है तो चश्मे का नंबर अगर बढ़ेगा तो ऑपरेशन अभी करवाना ठीक नहीं रहेगा, क्योंकि फिर बाद में जाके अगर चश्मे का नंबर बढ़ गया तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगी, फिर से ऑपरेशन करवाना पड़ेगा।
जी जी जी। जी जी जी। जी। हम्म।
तो पहले जितना बढ़ना है चश्मे का नंबर बढ़ने दीजिए उसको, और उसके बाद अगर कुछ करवाना है तो तब सोचेंगे।
जी जी। जी।
अभी तो अभी उसको 25-26 साल का हो, हो जाने दीजिए और इस दौरान अपने डॉक्टर को दिखाते रहिए।
जी।
ऐसा नहीं है कि आप, क्योंकि मैंने तो देखा नहीं है, मैं बोल नहीं सकता, मगर आपका डॉक्टर आपको सही बताएगा कि कब बेस्ट करवाना चाहिए ऑपरेशन।
जी। हम्म। जी जी। डॉक्टर डॉक्टर साहब मैं भी एक बात और पूछना चाहता हूँ, जैसे मान लीजिए और किसी अच्छे जगह कोई हॉस्पिटल अच्छा हो, कुछ अच्छा डॉक्टर हो, तो वहाँ मेरे को राय दीजिए, उसको मैं थोड़ा दिखाना चाहता हूँ, जैसे मैं बहुत परेशान हूँ। बच्चे को चश्मा उतार देने के बाद दूरी में उसको गाड़ी चलाने में, साइकिल चलाने में प्रॉब्लम हो रही है।
हाँ, तो इसीलिए जैसे डॉक्टर कह रहे हैं आप किसी अच्छे डॉक्टर से सलाह लगातार लेते रहिए, नियमित जांच कराते रहिए और जिस तरह का उपचार वो बताएं वो आप करिए। और क्योंकि जैसा डॉक्टर बता रहे हैं कि रिपोर्ट्स तो उन्होंने अभी देखी नहीं है, इसलिए वो यहाँ ऐसे आपको इलाज नहीं बता सकते, लेकिन आप किसी अच्छे डॉक्टर से लगातार संपर्क करिए अपने बेटे के लिए। धन्यवाद हमें कॉल करने के लिए। डॉक्टर मंजूषा, जैसे इन्होंने अपने बच्चे के बारे में बताया है, एक तो मैं ये जानना चाहती हूँ कि क्या जिसके Vision में बहुत प्रॉब्लम है, पास का या दूर का नहीं दिखता, क्या उन्हें भी ग्लूकोमा होने के चांसेस होते हैं? इसका कोई संबंध ग्लूकोमा से है क्या?
हाँ, इसमें जो प्लस वाला नंबर रहता है जिसे आम भाषा में बोलते हैं, तो हाइपरमेट्रोपिक जो लोग हैं उनमें जो है ये ग्लूकोमा होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं।
अच्छा, ठीक है। एक और कॉलर है, ओम ने कॉल किया है बिहार से। ओम, आपका स्वागत है हमारे कार्यक्रम में, क्या सवाल है आपका, बताइए।
नमस्कार मैम।
जी।
मैम पूछना है कि हम लोग का हम लोग यंग Age में जितने लड़के हैं आजकल रेगुलर हम लोग मोबाइल वगैरह यूज करते हैं और लैपटॉप वगैरह डिजिटल हमेशा, तो आँख से पानी और जलन जनरली होता रहता है।
हम्म।
तो हम लोग कैसे पता करें कि ये ग्लूकोमा का लक्षण नहीं है, ये ग्लूकोमा नहीं है, कि हमेशा कैसे जांच वगैरह क्या मतलब प्रिकॉशन रखा जाए?
तो ये
डॉक्टर
ये जनरली है कि ये ग्लूकोमा है?
जो ये जो
अच्छा,
ये जो जलन और पानी आता है आँख में, ये इस आँख का स्ट्रेन है। ये जनरली ये ग्लोकोमा या काला मोतिया की वजह से नहीं है। ये प्रॉब्ली जो आपकी कन्वर्जेंस है, आपके मसल्स हैं, वो थोड़े से वीक हो सकते हैं, जिसकी वजह से आपको स्ट्रेन हो रहा है, बार बार आपको Redness और वाटरिंग हो रही है। तो इसका इलाज तो आपको डॉक्टर से दिखा के ही करवाना पड़ेगा। चांसेस हैं कि इसका काले मोतिया से कुछ ज़्यादा लेना देना नहीं है।
ठीक है। और डॉक्टर रजनीश, जो ग्लूकोमा जिनकी फैमिली में है या फिर मैंने सुना है जिनको डायबिटीज़ है उनको भी ग्लूकोमा होने की ज़्यादा आशंका होती है, तो ऐसे लोग क्या एलोपैथी के साथ साथ होम्योपैथी का भी सहारा लेकर चल सकते हैं?
बिल्कुल ले सकते हैं और हमने देखा है कि बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं कि पेशेंट हमारे पास आते हैं एंड वो एलोपैथिक ट्रीटमेंट ले रहे हैं और ग्लूकोमा की दवाई डाल रहे हैं, लेकिन प्रेशर कंट्रोल नहीं हो रहा।
हम्म,
तो हमने देखा कि जब हम उनको होम्योपैथिकली ट्रीट करते हैं तो उनका प्रेशर कंट्रोल होने लग जाता है और उनको हम बोलते हैं कि आप दवाई डालिए और उनसे परामर्श कीजिए जो आई स्पेशलिस्ट हैं, तो काफ़ी हद तक इसका फ़ायदा होता है।
अच्छा, ठीक है। और किस किस तरह के उपचार इसके लिए डॉक्टर मौजूद हैं?
काले मोतिया के लिए पहले तो हम ड्रॉप्स, आई ड्रॉप्स देते हैं। अगर उससे नहीं ट्रीट ट्रीट होता है तो Open-Angle में हम लेज़र करते हैं। अगर उससे भी ट्रीट नहीं होता है प्रेशर, फिर भी दवाइयों और लेज़र के बावजूद भी बढ़ा रहता है प्रेशर, तो फिर हमारे को सर्जरी जिसे ट्रेबिकुलेक्टमी कहते हैं वो करनी पड़ती है। बहुत एडवांस्ड केसेस में या कई बार जो ट्रेबिकुलेक्टमी से भी नहीं कामयाब होते हैं उन लोगों में कई बार हम ट्यूब भी डालते हैं आँख के अंदर, जहाँ से आँख का पानी बाहर जाए। तो ऐसे केसेस में कई तरह के उपचार होते हैं, बट वो स्टेज्ड तरह से करना चाहिए। मतलब पहले अगर दवाइयाँ काम नहीं करें तो नेक्स्ट फिर अप्रोच लेते हैं, अगर वो काम ना करे फिर तीसरी अप्रोच लेते हैं, तो ऐसे ग्रेडेड अप्रोच लेते हैं। बट काला मोतिया के लिए तो पूरी ज़िंदगी, नो मैटर अगर आपने सर्जरी करवा ली, लेज़र करवा ली, कुछ भी करवा लिया, फिर भी पूरी ज़िंदगी दिखाना पड़ता है, क्योंकि प्रेशर इन सब करने के बावजूद भी प्रेशर कंट्रोल में कई बार नहीं आता है, which means कि कुछ और आगे करने की ज़रूरत पड़ सकती है। तो काले मोतिया के मरीज़ को अपनी पूरी ज़िंदगी दिखाना पड़ता है डॉक्टर को।
अच्छा, रुपेश ने कॉल किया है, दिल्ली से हमारे साथ जुड़े हैं। रुपेश, शुक्रिया हमें कॉल करने के लिए, हमारे कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। पूछिए क्या सवाल है आपका?
जी। मैम, मेरी मम्मी की उम्र जो फिफ्टी फोर ईयर है और इवनिंग के टाइम पे उनको जैसा धनुष टाइप का दिखता है और ये करीब करीब समस्या पिछले छः से सात महीने की है और सर दर्द भी रहता है।
जी,
उनको कुछ साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम भी है, so we are not sure कि मतलब ये उनका आई में कुछ प्रॉब्लम है या जो साइकोलॉजिकल रीजन है उसकी वजह से।
ठीक है, आपने दिखाया है डॉक्टर को?
जी हाँ, डॉक्टर को दिखा है।
तो उन्होंने क्या बताया है?
हाँ, उनका मैम अभी ट्रीटमेंट चल रहा है जो थोड़ा सा डिप्रेशन का, तो उसके अलावा भी ये उनका कंटिन्यू प्रॉब्लम रहता है शाम को।
अच्छा, आपने किसी आई स्पेशलिस्ट को नहीं दिखाया है?
मैम आई स्पेशलिस्ट को दिखाया मैंने, आई टेस्ट कराया था बट ये ठीक था दो बार।
अच्छा, वो ठीक था।
हाँ जी।
ठीक है, तो डॉक्टर क्या लग रहा है?
सो, ये जो इंद्रधनुष दिख, दिखाई दे रहा है और दर्द वगैरह आँख में है, तो कई बार काला मोतिया के लक्षण हो सकते हैं। कई बार जो डिप्रेशन की दवाइयाँ या साइको साइको एंटी साइकेट्रिक ट्रीटमेंट जो चल रही होती है, उन दवाइयों से भी ऐसे सिम्टम्स ज़्यादा हो जाते हैं, काला मोतिया हो सकता है। तो अगर आपने एक आई स्पेशलिस्ट को दिखा दिया है, आप तीन चार महीने बाद फिर भी फिर दूसरी बार भी दिखा सकते हैं, क्योंकि कई बार ऐसे होता है कि पहली बार दिखाने से प्रेशर ठीक होता है, दो तीन बार जाते हैं, दूसरी बार जाते हैं तो प्रेशर बढ़ा हुआ आता है। तो हमेशा नहीं है कि पूरे दिन में प्रेशर बढ़ा हुआ हो, दिन में प्रेशर नॉर्मल भी रह सकता है और शाम को भी बढ़ सकता है। तो ये इसलिए बीच-बीच में डॉक्टर को दिखाना ज़रूरी है, क्योंकि अगर प्रेशर बढ़ा हुआ कभी पता लगे तो फिर उसकी आंखों का काले मोतिया का ट्रीटमेंट जल्दी शुरू कर देना चाहिए। बट जैसे आप बता रहे हैं अभी तक अभी तक तो सब कुछ ठीक है, तो शायद काला मोतिया ना भी हो, बट फिर भी दूसरी बार तीन या चार महीने बाद चेक करवाना में कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप करवा सकते हैं।
हम्म। और डॉक्टर मंजूषा, जो मैं देख रही हूँ बाकी कुछ बीमारियाँ हैं, ये एस्थमा है या आर्थराइटिस है या फिर कोई सर्जरी हुई है, diabetes, heart heart disease, blood pressure के मरीज़ों को ये बीमारी होने का ज़्यादा खतरा रहता है। तो इसमें आप बताइए आयुर्वेद क्या मदद कर सकता है ऐसे लोगों की?
इसमें जो है आ, अगर उनको क्या बोलते हैं, अगर उनको ग्लोकोमा हुआ है तब तो है कि हम ग्लोकोमा ड्रग के साथ कुछ सप्लीमेंट ड्रग्स दे सकते हैं, जिसे कि हम रसायन द्रव्य कहते हैं।
हम्म हम्म
और प्रिवेंशन के लिए तो
जी,
इसकी प्रिवेंशन के लिए तो जो है रोगी के आधार पर होगा, उनको डॉक्टर के परामर्श के अंदर ही वो दवा लेनी होगी, क्योंकि उसमें और क्या प्रॉब्लम्स हैं। जैसे आजकल पेशेंट को डायबिटीज़ है तो उसके हिसाब से हम दवा देंगे, अगर हाइपरटेंशन उसका एसोसिएटेड है या अस्थमा है तो उसके हिसाब से उसको दवा दी जाएगी।
अच्छा, ठीक है। और एक और कॉलर हैं इस समय हमारे साथ जुड़े हुए हैं, आशीष ने हमें कॉल किया है, अश्विनी ने कॉल किया है, माफ़ कीजिएगा, अश्विनी ने फरीदाबाद से हमें कॉल किया है। अश्विनी, आपका स्वागत है, बताइए क्या सवाल है आपका?
जी मेरा सवाल होम्योपैथी से रिलेटेड है और मुझे ये जानना है कि जैसे कि अभी एलोपैथी डॉक्टर्स ने बोला कि हमें ज़िंदगी भर दवाई लेनी ही पड़ेगी, तो हम होम्योपैथी में ऐसे रिलाई कर सकते हैं कि हमें ज़िंदगी भर दवाई ना लेनी पड़े, क्योंकि जैसे कि मेरे फादर को कैटरेक्ट था तो वो जब भी आई ड्रॉप्स लेते थे उनके मुंह में पूरा जैसे साबुन जैसा घुल जाता और उनको जीआईटी में भी काफ़ी प्रॉब्लम होती थी।
ठीक है। हम्म हम्म ठीक है, ठीक है। डॉक्टर रजनीश,
जैसा पेशेंट बता रहे हैं कि उनके फादर जब आई ड्रॉप्स लेते हैं और मुंह में साबुन सा आता है तो एक अंदर कनेक्शन होता है आँख से नेजोलेक्राइमल डक्ट के थ्रू, तो दवाई अंदर चले जाती है। और मैं ये सजेस्ट करूँगा कि वो दवाई नॉन अल्कोहलिक आई ड्रॉप्स डालें, क्योंकि अल्कोहलिक बेस्ड आई ड्रॉप्स हो सकता है कि वो गैस्ट्राइटिस इंड्यूस कर ले और पेट में थोड़ी सी तकलीफ़ हो जाए। बाकी होम्योपैथिकली ट्रीटमेंट लेने से उनको फ़ायदा होगा।
ठीक है, यानी किसी अच्छे होम्योपैथी विशेषज्ञ को दिखाएं और हाँ,
किसी हॉस्पिटल में आ जाएं, वहाँ पर दिखाएं, क्योंकि इवैल्यूएशन पूरा करना ज़रूरी है, आई को असेस करना ज़रूरी है।
ठीक है, हम्म हम्म हम्म
अब उसमें क्लैरिटी इतनी ज़्यादा नहीं हो रही है जिस तरह से उन्होंने बताया कि आई ड्रॉप्स डाल रहे हैं, आई ड्रॉप्स किस वजह से डाल रहे हैं, आई कैटरेक्ट के लिए है या ग्लूकोमा के लिए है, तो वो असेस करना ज़रूरी है।
हम्म हम्म ठीक है, और उसके बाद इनको दवाई दी जाएगी। ठीक है, और एक कॉलर और हैं, परमजीत सिंह ने हमें कॉल किया है, जम्मू कश्मीर से हमारे साथ जुड़े हैं। परमजीत जी, स्वागत है आपका भी हमारे कार्यक्रम में, आप पूछिए अपना सवाल।
Thank you ma'am. Ma'am मेरा सवाल ये है कि मैम मैं स्टडी जब भी करता हूँ तो मैं बुक के ऊपर मैम एक जगह पे फोकस नहीं कर पाता हूँ। अगर ज़्यादा देर तक मैं पढ़ूँ तो दस मिनट से ज़्यादा तो मैं उस स्टडी के ऊपर फोकस ही नहीं कर पाता हूँ। मेरी आंखें टिमटिमाने लगती है और प्रेशर जैसा आ जाता है आंखों में और थोड़ा ड्राइनेस भी आ जाती है, जिसकी वजह से सिर में चक्कर आता है और किसी चीज़ के ऊपर ज़्यादा देर फोकस ही नहीं कर पाता हूँ। मेरी नज़र में ऐसा कुछ दिक्कत।
आपकी उम्र क्या है परमजीत,
उम्र मैम ट्वेंटी वन ईयर है।
और ये कब से आपको समस्या हो रही है?
मैम ये जब से मैम थोड़ा ज़्यादा स्टडी की तरफ ध्यान, मतलब एक साल हो गया ये।
एक साल करीब। ठीक है, डॉक्टर विनय, क्या हो सकता है ये?
ये एक जिसे कहते हैं कन्वर्जेंस इंसफिशिएंसी के नाम से प्रॉब्लम होती है। जो आपके मसल्स हैं वो आपके मसल्स ठीक तरह से कन्वर्ज नहीं कर पा रहे हैं, तो जब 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 भी आप पास का काम करते हैं तो आपको प्रॉब्लम हो रही है, आपको मसल्स की एक्सरसाइजेस करवानी पड़ेंगी। तो इसके लिए भी आपको एक ऑफ्थल्मोलॉजिस्ट ही सलाह दे सकता है। वो आपकी मसल्स की पावर चेक करेंगे, वो आपको बताएंगे कि कौन सी एक्सरसाइजेस करनी है, उससे मसल्स आपके स्ट्रेंथन हो जाएंगे और ये पास का जो काम आपको देखने में प्रॉब्लम हो रही है वो धीरे धीरे ठीक हो जाएगी। दूसरा इम्पॉर्टेंट ये है कि अपनी डाइट आप अच्छी रखें ताकि आपकी आ, जो मसल्स हैं वो ठीक तरह से काम करें। मेरे हिसाब से तो मोस्ट प्रॉब्ली यही प्रॉब्लम हो सकती है, मगर अगेन फिर आपको आँख के डॉक्टर को दिखाना पड़ेगा जाकर, चश्मा वगैरह भी चेक करवाना पड़ सकता है, तो सारा चेकअप करवाना ज़रूरी है।
और डॉक्टर विनय ये भी बताइए, जो दो प्रकार बताए गए हैं ग्लूकोमा के, उनमें आप अगर थोड़ा अंतर बताएं और ज़्यादा लोग किससे प्रभावित होते हैं?
तो एक तो Open-Angle होता है, Open-Angle ज़्यादातर ओल्ड मरीज़ों में होता है, और एक एंगल क्लोजर होता है जहाँ पर एंगल बंद होता है, वो थोड़े यंगर लोगों में होता है, फीमेल्स में ज़्यादा होता है। तो एंगल क्लोजर जो होता है वो बहुत जल्दी प्रोग्रेस करता है, उसमें Blindness बहुत जल्दी आ जाती है आँख में, उसका ट्रीटमेंट ज़्यादा जल्दी होना चाहिए, और क्योंकि उसमें प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो उसमें लेज़र काम करता है। Open-Angle बहुत धीरे धीरे से होता है, उसमें प्रेशर इतना ज़्यादा नहीं होता है और उसमें Blindness होने के चांसेस कम होते हैं। तो ये तो डॉक्टर आपकी आंख देखेगा, बताएगा कि आपको Open-Angle है या एंगल क्लोजर है। अगर एंगल क्लोजर है तो फिर उसके लिए वो दवाइयाँ देगा। पर दोनों तरह के काले मोतिया में इम्पॉर्टेंट ये है कि आप बार बार चेकअप करवाएं और निगलेक्ट ना करें अपनी आँख को।
हम्म। और डॉक्टर मंजूषा, मैं ग्लूकोमा को लेकर आयुर्वेद में बताइए, क्या ग्लूकोमा को अगर शुरुआती है तो आयुर्वेद से सिर्फ ठीक किया जा सकता है या फिर साथ लेना पड़ेगा आयुर्वेद का और एलोपैथी भी ज़रूरी है?
Open-Angle ग्लूकोमा में तो हम कह सकते हैं कि कुछ हद तक सिर्फ आयुर्वेदिक ड्रग्स पे हम मैनेज कर सकते हैं, क्योंकि उसमें हम जो शोथर और मूत्रल द्रव्य जो डायूरेटिक ड्रग्स हैं देते हैं और साथ में रसायन औषधि देते हैं। लेकिन जो Closed-Angle ग्लूकोमा है उसमें डेफिनेटली आई ड्रॉप्स मॉडर्न के जो हैं या सर्जिकल ट्रीटमेंट साथ में करना पड़ता है।
अच्छा, ठीक है। एक और कॉलर है, पार्वती ने कॉल किया है आंध्र प्रदेश से, हमारे साथ जुड़े हैं। पार्वती, आपका बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में, पूछिए आप अपना सवाल।
मैडम मैडम मैं मैं हेलो।
हाँ हाँ बताइए।
मैं मेरे आंखों में पैरिज्म हो गया है ऐसा डॉक्टर ने कहा है सर। एक बार मैं, मैडम मैंने एक बार दिखाया था तो उन्होंने कहा था कि पैरिज्म हो गया है, इसका ऑपरेशन करना, और मैं ऑपरेशन नहीं कराना चाहती, मैं आयुर्वेदिक या होम्योपैथिक इलाज लेना चाहती हूँ, तो क्या ये संभव है मैडम?
हम्म। हाँ डॉक्टर मंजूषा,
टेरिजियम में हम ये देखते हैं कि वो कितना बढ़ा हुआ है। अगर वो प्यूपिलरी मार्जिन तक पहुंच रहा है और वो कहीं आपके Vision में या देखने में वो कर रहा है तब तो उसको सर्जरी करनी पड़ेगी। लेकिन अगर वो अर्ली टेरिजियम है तो उसमें हम कुछ लोकल एप्लीकेशन के लिए ड्रग्स देते हैं, तो उसके लिए आप किसी आयुर्वेदिक फिजिशियन के पास जाइए और जो अंजन या आई ड्रॉप्स मार्केट में अवेलेबल हैं या जो डॉक्टर के यहाँ बनाए हुए वो आपको देंगे, तो उससे जो है उसका बढ़ना हम रोक सकते हैं। क्योंकि ये जो टेरिजियम है ये एनवायरमेंटल पॉल्यूशन के कारण जो होता है, तो अब उसको हम दवाई लगातार लगानी पड़ेगी आपको कम से कम दो से तीन महीना, तो आप उसको कम कर सकते हैं।
और होम्योपैथी भी मदद कर सकते हैं?
होम्योपैथी में जैसे ही डॉक्टर मंजूषा ने बताया है कि एक्सटेंट कितना बढ़ चुका है, अगर वो लिम्बस तक आ गया है, प्यूपिल के मार्जिन तक आ गया और उस पर भी बढ़ रहा है तो उसको सर्जिकली रिसेक्ट करना ही ठीक रहता है।
हाँ। अच्छा।
अदरवाइज़ इनिशियल स्टेज में अगर आता है तो हमारी होम्योपैथिक दवाइयाँ अच्छी है, किसी भी होम्योपैथिक डॉक्टर से वो परामर्श करें और उसका सेवन करें पाँच छः महीने, तो उसका रिजल्ट्स मिलता है।
ठीक है। और डॉक्टर मंजूषा, हम देखते थे जब हम छोटे थे तो सुबह उठकर सबसे पहले आपको आंखें धोनी है, ये एक था करना होता था, लेकिन आजकल हम ये इतना चलन नहीं देखते, बार बार आंखें धोना। आ, ये सब चीज़ें आंखों की सेहत के लिए कितना ज़रूरी है, और जैसे मोबाइल, टीवी, इंटरनेट, इन सब का प्रयोग किस तरह से आंखों पर असर डाल रहा है नेगेटिव?
आँखों के लिए कई चीज़ें जो हमारी दिनचर्या में आयुर्वेद में बताई गई हैं। एक तो आँखों को धोना है, जिसमें मैं पहले वाले उसमें भी कई बार बताया, त्रिफला का पानी है या सादा पानी जो कि साफ़ होना चाहिए, उससे आंखें धोना।
हाँ। हम्म।
और एक दिनचर्या में और बताया कि खाना खाने के बाद मुंह में पानी भर के देन you means आप अपनी आंखों को क्लीन करिए, उससे जो आई Health ठीक रहती है।
हाँ।
और आपने एक और कुछ हाँ,
जी, मैंने टीवी, मोबाइल जो स्क्रीन पे लगातार देखना है।
टीवी मोबाइल देखिए, इसको हम हमारे यहाँ बताया गया कि तीन रोग के कारण है। असात्म इंद्रियात संयोग उसमें से एक है। मीन्स जो हमारी पांच इंद्रियां हैं उसका हम इम्प्रॉपर यूज़ करें तो एक कारण आँख के लिए है कि अति शाइनिंग ऑब्जेक्ट्स, जो अति शाइनिंग ऑब्जेक्ट्स को ज़्यादा देखना, तो ये सब इल्यूमिनेटिंग सरफेसेस हैं। अगर हम इनका अति योग करते हैं, एक्सेस यूज़ करते हैं, तो हमारी आंखों पर हम स्ट्रेन डाल रहे हैं, मीन्स हम इनका इम्प्रॉपर यूज़ कर रहे हैं। नॉर्मल उसमें इल्यूमिनेटिंग सरफेस को देखना हमारा आंखों का काम नहीं है, तो हम अपनी आंखों का मिसयूज़ कर रहे हैं, तो इससे डेफिनेट जो है इसकी नॉर्मल फिजियोलॉजी पे फ़र्क पड़ता है।
हम्म।
जैसे टीयर फिल्म जो है वो डिसरप्ट होती है, उसका एवापोरेशन ज़्यादा होता है, क्योंकि जब हम इन मॉनिटर्स पे काम करते हैं तो हमारा ब्लिंकिंग कम हो जाता है और जो ड्राइनेस की कंप्लेन है ज़्यादा होती है। तो इसलिए मेरा ये मानना है, हम हमारे स्टूडेंट्स को भी बताते हैं, पेशेंट्स को भी बताते हैं कि आप मोबाइल, टीवी या जो भी ये कंप्यूटर वगैरह का यूज़ है, जितना ज़रूरी है उतना ही किया जाए, इसको अपनी आदत नहीं बनाई जाए।
हम्म। ठीक है। हाँ, आदत ना बनाएं। सुनील ने कॉल किया है, पटना से हमारे साथ जुड़े हैं। सुनील, आपका स्वागत है कार्यक्रम में, बताइए सवाल।
हाँ।
जी पूछिए सवाल सुनील।
हाँ हेलो।
जी बताइए।
मैं मैं तीन चार साल से बायां आँख का में ग्लूकोमा हो गया है, मैं यहाँ लोकल डॉक्टर से इलाज करा रहा हूँ, समझिए।
ठीक है।
और आई ड्रॉप आई ड्रॉप डालने को मिला है। आई ड्रॉप से मेरा जो प्रेशर आँख का है बहुत कम हो गया है, नॉर्मल हो गया है, समझे ना।
अच्छा।
लेकिन रोशनी की मैंने मेरा रिकवर होगा कि नहीं ये जानना हम चाह रहे हैं। एट्टी परसेंट मेरा है,
डॉक्टर विनय,
समझे ना।
परसेंट क्या है?
एट्टी परसेंट ठीक हो गए हैं आप?
एट्टी परसेंट मेरा डॉक्टर बोले कि एट्टी परसेंट आपका आँख का रोशनी खत्म है।
अच्छा, ख़त्म है।
जी।
Vision लॉस है।
अच्छा, तो अगर वो जो 80% जा चुका है वो तो काले मोतिया की वजह से, जैसे आपके डॉक्टर ने बताया, वो वो चली गई है, मगर जितनी भी थोड़ी 20% बची है उसको बचाने के लिए ज़रूरी है कि आप वो जो दवाइयाँ उन्होंने प्रिस्क्राइब की हैं वो आप लगातार पूरी ज़िंदगी डालते रहें और अपने डॉक्टर को दिखाते रहें।
तो जी जी। जी।
ये ज़रूरी है ताकि जितनी थोड़ी बची हुई है जो 20% वो बची रहे।
जी जी। जी।
और अपने घर वालों को भी इसके बारे में, काले मोतिया के बारे में जानकारी देनी चाहिए। जैसे मैंने बताया, जिनको है उनके घर वालों को होने के ज़्यादा चांसेस हैं, क्योंकि कई बार मोस्ट ऑफ द टाइम ये जेनेटिक बीमारी होती है, तो इसलिए घर वालों को इसके बारे में पता होना चाहिए कि हमारे फादर को है या हमारे भाई को है या हमारी बहन को है, इसलिए हमारे को भी जाकर चेकअप करवा लेना चाहिए।
जी।
और कुछ जानना चाहते हैं आप? ठीक है। और डॉक्टर विनय, जैसे आप लोग बार बार कह रहे हैं चालीस की उम्र के बाद चेकअप कराइए रेगुलर, लेकिन बच्चों में भी ये है, तो क्या करना है फिर?
हाँ जी, तो बच्चों में एक तो जिसे कहते हैं नियोनेटल, जब बच्चा पैदा होता है तब भी काला मोतिया हो सकता है, ये भी जेनेटिक होता है। और ज़रूरी है डॉक्टर्स को कि बच्चे की आंख खोल के देख लें कि बच्चे की आंख क्लियर है, सफ़ेदी तो नहीं आई हुई है, बड़ी तो नहीं है। इन बच्चों की आंखें बड़ी होती हैं, इनमें काला मोतिया बहुत अग्रेसिव होता है, बहुत डिफ़िकल्ट होता है ट्रीट करना। तो ये तो अगर मगर फिर भी जितनी जल्दी ट्रीटमेंट हो जाए उतना अच्छा है।
ठीक है।
हमारे कंट्री में एक स्टीरॉयड इंड्यूस्ड ग्लोकोमा होता है जो बच्चों में बहुत ज़्यादा है, क्योंकि एनवायरमेंटल पोल्यूशन की वजह से बच्चे में खुजली होती है, कंजंक्टिवाइटिस हो जाता है, एलर्जीज़ होती हैं, जिसके लिए स्टीरॉइड्स देते हैं ट्रीटमेंट के लिए। डॉक्टर्स ने स्टीरॉइड्स दे दिया, उससे फ़ायदा हो गया, फिर वो माँ बाप जाके आ, अपने आप ही ख़रीद लेते हैं because it is available easily off label over the counter.
हम्म
तो वो फार्मासिस्ट से अपने आप दवाई लेके डालते रहते हैं, डालते रहते हैं और उन स्टीरॉइड से बच्चों की धीरे धीरे आंखें चली की नज़र चली जाती है, काला मोतिया हो जाता है और वो बच्चे ब्लाइंड हो जाते हैं। तो हमारे देश में इसका बहुत ज़्यादा है।
हम्म
We are getting a lot of children, बहुत छोटे बच्चे जिन जो स्टीरॉइड इंड्यूस्ड ग्लोकोमा से अंधे होते जा रहे हैं।
हम्म हम्म
इसका कोई वो रोकथाम नहीं है। सो बेसिकली आइडिया ये है कि अगर सिर्फ डॉक्टर ने, आंखों के डॉक्टर ने दी हुई जो दवाई है वही डालिए, जब तक कहा गया है तभी तक डालिए, उससे ज़्यादा मत डालिए। अगर आपने मिसयूज़ किया दवाई को तो उससे भी प्रॉब्लम हो सकती है, जैसे स्टीरॉयड इंड्यूस्ड ग्लोकोमा बच्चों में जो होता है उससे होती है।
ठीक है, तो इस बात का ध्यान रखना है। एक और कॉलर हैं, राजू ने कॉल किया है, पुणे से हमारे साथ जुड़े हैं। राजू बताइए, क्या सवाल है आपका?
हाँ मैडम, मेरे को दो हज़ार चौदह में टीबी हो गया था।
अच्छा।
तो मैंने टीबी के लिए दवाई ली आठ महीने और उसके बाद मैडम मेरा Vision कम हो गया, बहुत कम हो गया। फिर डॉक्टर को बताया तो डॉक्टर बोलते हैं इसके वजह से नहीं हो गया, पर फिर भी वो बोल रहे अभी इसके लिए तो कोई ट्रीटमेंट नहीं, आई डॉक्टर बता रहे। तो मैंने आयुर्वेदिक को बताया और आयुर्वेदिक से मैंने दस महीने ट्रीटमेंट लिया मैडम, और उससे मेरा Vision काफ़ी ठीक हो गया मैडम, स्टेबल हो गया।
अच्छा। हम्म हम्म ठीक।
पर फिर भी अभी मेरे को ठीक से दिखता नहीं मैडम,
हम्म हम्म
तो उसके लिए कुछ ट्रीटमेंट है मैडम? मैंने विरेचन किया और पंचकर्मा भी किया मैडम।
ठीक है, ठीक है। डॉक्टर रजनीश, आप बताइए होम्योपैथी इनकी किस तरह से मदद कर सकता है?
जैसे कि उन्होंने बताया उसमें ये क्लियर नहीं हो रहा है कि उसका कारण क्या था, एक्सेप्ट फॉर कि भाई उन्होंने एक टीबी का इलाज कराया था, ठीक है।
टीबी, हाँ। हम्म हम्म
तो हो सकता है कि वो एक एक्यूट फेज़ था जिसमें उसका थोड़ा सा फंक्शनल Vision डिस्टर्बेंस हुआ और जब उन्होंने आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट लिया तो आस्ते आस्ते वो Vision जो है रिकवर कर गया। तो यही मैं कहूँगा कि आयुर्वेदा से जैसे उन्होंने ट्रीटमेंट लिया है वो किसी होम्योपैथिक डॉक्टर से भी परामर्श कर सकते हैं और कंसल्ट करके अगर कुछ बेनिफिट मिल सकता है तो ज़रूर लीजिए।
ठीक है। और डॉक्टर मंजूषा जैसे ये बता रहे हैं, इन्होंने विरेचन भी किया है काफ़ी और आयुर्वेदिक इलाज किया है, इसके आगे जाके भी कुछ और कर सकते हैं?
उसमें कुछ हम लोग नित्य रसायन बोलते हैं, उसमें त्रिफला सबसे अच्छा है। त्रिफला जो है घी में या शहद में मिला के रोज़ रात को खा सकते हैं। और बाकी आप नहीं तो किसी नेत्र विशेषज्ञ को दिखाएं जो कि इनको इनके कंडीशन के हिसाब से बताएंगे कि कौन सी दवाई लंबे तौर पर ले सकते हैं, जिससे कि जो हो सकता है कि वो जो टीबी की ड्रग्स है उनकी टॉक्सिसिटी के कारण जो है ये Vision उस समय गया हो, क्योंकि एग्जैक्ट डायग्नोसिस तो अभी पता नहीं है इनको।
हिसाब से? हाँ। हम्म। <coughs> जी।
तो वो एक बार दिखा के अकॉर्डिंगली अपना प्रिस्क्रिप्शन लेके वो लगातार दवा लेनी पड़ेगी इनको।
हम्म, हम्म। हाँ ठीक है। और डॉक्टर विनय आप बताइए, टीबी का जो रिलेशन बता रहे हैं Vision से, ऐसा हो सकता है?
हाँ जी, जो दवाइयाँ ट्यूबरकुलोसिस के लिए देते हैं कई बार उनकी वजह से भी Optic Nerve के ऊपर फ़र्क आ जाता है जिससे नज़र जा सकती है। तो इसमें कई बार विटामिन बी ट्वेल्व का फ़ायदा होता है, कई तरह के vitamin, even vitamin B six का से भी फ़ायदा होता है। तो जो प्रिस्क्रिप्शन दी गई है, अगर बेटा विटामिन बी ट्वेल्व दिया गया है, ट्राई किया गया है, या विटामिन बी सिक्स ट्राई किया गया है, ये सब देने से भी कई बार फ़ायदा होता है। तो वो तो आपको आपके डॉक्टर बताएंगे कि किस आ, आ, कितनी क्षति हो चुकी है और कौन सी दवाई कितना इफ़ेक्ट करेगी उसमें।
ठीक है, अब एक सवाल लेते हैं जो हमारे पास जीमेल के ज़रिए आया है। आइए देखते हैं ये सवाल क्या है। आ, मुक्ता ने दिल्ली से हमसे पूछा है, मैं एक मीडिया हाउस में काम करती हूँ, मुझे ग्लूकोमा होने की कितनी संभावना है? मेरी माता जी को भी ग्लूकोमा था, तो क्या अनुवांशिक कितना परसेंट चांस?
तो हाँ, तो अभी एक तो ये जानना ज़रूरी है कि आपकी Age कितनी है, आम, क्योंकि आपकी मदर को था, इससे इम्पॉर्टेंट है कि आप आ, जब भी अपनी मदर को लेकर जाएं डॉक्टर के पास तो अपना भी चेकअप करवा दें करवा लें, क्योंकि जिनके पेरेंट्स को है उन बच्चों को ज़्यादा होने के चांसेस हैं। तो इसलिए सबसे ज़रूरी ये है कि आप अपना भी अपनी मदर के साथ अपना प्रेशर कम से कम या अपनी Optic Nerve की जांच तो करवा ही लीजिए। और आप भी नहीं, आपके अगर भाई बहन हैं उनकी भी जांच करवानी ज़रूरी है, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि आपको नहीं है बट आपके भाई बहन को हो सकता है।
नीलाद्री ने कॉल किया है पश्चिम बंगाल से हमें, और नीलाद्री आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम में, बताइए क्या सवाल है आपका?
हाँ जी धन्यवाद। तो मेरा फादर को जो है ग्लूकोमा है।
अच्छा,
और कुछ महीने से मेरे लेफ्ट आई में थोड़ा पेन रह, रहता है।
तो ये क्या किस लिए हो रहा है ये पेन? अगर डॉक्टर बताए बता पाए।
अच्छा, तो आपने अभी तक जांच नहीं कराई है, क्यों आपको ये दर्द है?
नहीं जी नहीं जांच में नहीं करा कराया हूँ।
हाँ, ठीक है डॉक्टर।
हाँ, तो आपको जांच करवा लेनी चाहिए क्योंकि आपकी फैमिली में है और आपको भी नहीं, आपके भाई बहनों को भी जांच करवा लेनी चाहिए क्योंकि अगर फादर को था आपके काला मोतिया तो सभी जितने भी बच्चे हैं, आपके भाई बहन हैं, सभी को, आपको भी नहीं, सभी को करवा लेनी चाहिए अपनी जांच।
हाँ, और डॉक्टर रजनीश आप क्या सलाह देंगे, क्योंकि मुक्ता ने जो सवाल पूछा था उनकी माता को है और इनके फैमिली में भी है,
ओके ओके सर।
देखिए, जांच कराना तो बहुत ज़रूरी है और क्योंकि फैमिली हिस्ट्री अगर है तो होम्योपैथिक ट्रीटमेंट में वही बात आ जाती है कि जब हम होलिस्टिक अप्रोच में देते हैं दवाई तो जो अगर उसको टेंडेंसी है भी तो वो काफ़ी हद तक जो है वो दूर हो सकती है।
तो
कोई ज़रूरी नहीं है कि उसको वो ग्लूकोमा हो, लेकिन क्योंकि अगर हेरिडिटरी है तो वो एक इम्पॉर्टेंट चीज़ हो जाती है, वो एक अहम चीज़ है और जांच कराना बहुत ज़रूरी हो जाता है।
हम्म, हम्म,
होम्योपैथिक ट्रीटमेंट लेने से उस पर रोकथाम लग जाती है।
हम्म, हम्म, ठीक है। और जैसे थोड़ी देर पहले डॉक्टर आई ड्रॉप को लेकर बोल रहे थे डॉक्टर मंजूषा, आजकल हम देखते हैं टीवी पे बहुत जनरल से ऐड भी दिखते हैं जो ये कहते हैं इसको कोई भी इस्तेमाल कर सकता है इस आई ड्रॉप को। कई लोग उसे आयुर्वेदिक बताते हैं, कई बोलते हैं कि इसमें आ, कोई केमिकल्स नहीं है। तो इसके लिए आप क्या सलाह देंगे? क्या ये बिना पूछे इस तरह की दवाइयों का इस्तेमाल करना ठीक है आंखों के लिए?
नहीं, आँखों में कोई भी चीज़ बिना डॉक्टर की सलाह के नहीं यूज़ करना चाहिए। आई ड्रॉप्स तो खासकर क्योंकि जैसे सर ने पहले बताया था कि ओटीसी हमारे यहाँ अवेलेबल है इंडिया में ड्रग्स, तो स्टेरॉयड एक बार किसी ने किसी चीज़ के लिए प्रिस्क्राइब कर दिया तो बाद में डॉक्टर के पास जाने के बजाय पेशेंट अपना फीस, जो भी फाइनेंशियल उसके फैक्टर्स रहे होंगे, फीस बचाने के लिए या टाइम के कारण वो डॉक्टर के पास ना जाके खुद से वो दवाइयाँ खुद लेते रहते हैं, तो वो उनकी ड्रग के कारण, जो आइट्रोजेनिक हम बोलते हैं, तो ड्रग के कारण वो उनको और कॉम्प्लिकेशंस हो जाते हैं।
हम्म, ठीक है।
तो इसलिए डॉक्टर की सलाह के बिना या टीवी पे जो एडवर्टाइजमेंट दे रहे हैं कि ये सब चीज़ों में यूज़ किया जा सकता है, ऐसी ड्रॉप्स को नहीं यूज़ करना चाहिए।
हाँ, गार्गी ने सवाल पूछा है हमसे और इन्होंने सवाल जीमेल के ज़रिए पूछा है। आइए देखते हैं गार्गी का सवाल क्या है। दिल्ली से गार्गी ने पूछा है, मेरी उम्र सैंतीस साल है, मेरी आईसाइट कमज़ोर है, मुझे ग्लूकोमा होने की कितनी संभावना है? मेरी माताजी को भी ग्लूकोमा था। तो ये कुछ मिलता जुलता सवाल है डॉक्टर विनय।
वही जैसे हमने पहले भी कहा कि अगर आपके पेरेंट को है, किसी भी पेरेंट को है, तो आपको चांसेस ज़्यादा हैं होने के। आपको अपना चेकअप करवा लेना चाहिए, अपना प्रेशर का और ऑप्टि अपनी Optic Nerve का, और किसी भी आई स्पेशलिस्ट के पास जाएंगे ये ज़रूर बता देना चाहिए कि आ, मेरे पेरेंट्स को भी है, ताकि आपका वो ध्यान से चेकअप करें। और अपने भाई बहनों को भी बताना चाहिए कि भाई क्योंकि आपके पेरेंट्स को था इसलिए उनको भी कहीं पर भी वो हों अपनी आँख का चेकअप ज़रूर करवा लेना चाहिए।
ठीक है। और आखिर में डॉक्टर विनय, ये जो मैं पढ़ रही थी कि एक ये cyclo G M P three laser तकनीक ये आ गई है और इस तरह की दुनिया भर में देखें तो बारह सौ मशीनें हैं जिनमें से इंदौर में लगाई गई पहली मशीन, तो ये कितना आगे कितना एडवांस ट्रीटमेंट साबित होगा ग्लूकोमा के लिए?
तो इस इस मशीन से जो सीलरी Body है उसको डिस्ट्रॉय करते हैं और उससे जो जो जहाँ से आँख का पानी बनता है उसको डिस्ट्रॉय करते हैं।
अच्छा।
तो ये जल्दी हो जाती है ट्रीटमेंट और बट इसके सक्सेस रेट्स उतने अभी तक नहीं देखे गए हैं। साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं इसके, तो जिन जिन्होंने करवाना है ज़रा सोच समझ के करवाएं, क्योंकि हमें लॉन्ग टर्म इसके अभी रिज़ल्ट्स इतने अच्छे पता नहीं हैं।
अच्छा, मतलब अभी ट्राइड एंड टेस्टेड उस तरह से नहीं।
अभी सिर्फ एक या दो दो साल के आ, आ, तक ही अभी हमारी कंट्री में आई है।
अच्छा
जितना हमने किया है, हमें तो इन एम्स में जो हमने किया है अभी हमें उतना ही पता है कि भाई सब लोगों में ये फ़ायदेमंद नहीं होती है।
जी हाँ,
कई लोग ऐसे होते हैं जिनका प्रेशर कंट्रोल नहीं होता है, बट साइड इफ़ेक्ट्स हो जाते हैं उनको, तो इसलिए करवाने में थोड़ा सोचना चाहिए।
हम्म हम्म ठीक है, ठीक है डॉक्टर। तो इसी के साथ जो Ayushman Bhava का आज का अंक है इसका समय यहीं पूरा हो रहा है। आप तीनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया स्टूडियो में आने के लिए और तमाम ज़रूरी सुझाव देने के लिए। तो इस कार्यक्रम के जरिए आपने देखा कि ग्लूकोमा कैसे किसी को भी अपना शिकार बना सकता है, इसलिए इसे लेकर जागरूकता की काफ़ी ज़रूरत है। तो हम उम्मीद करते हैं कि आज दिए गए सुझाव को आप अपनाएंगे और ख़ुद को और अपनी आंखों को बिल्कुल सही सलामत रखेंगे। इसी के साथ Ayushman Bhava के इस अंक में फिलहाल इतना ही। आप हमारे इस कार्यक्रम को यूट्यूब पर भी देख सकते हैं और अपनी राय और सुझाव हमारे साथ साझा कर सकते हैं। अगले अंक में हम बात करेंगे अल्सर की, इसके कारण और निदान की। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार।